Welcome to our channel Civil Inside. तो आज हम पढ़े column and struts का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Rankine's Formula. इससे पहले हम Euler's Column Theory पढ़ चुके हैं, Crippling Stress पढ़ चुके हैं, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो आज हम पढ़ेंगे Rankine's Formula. तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। देखो Rankine's Formula किस चीज के लिए होता है। देखो मैंने आपको बताया था अपने लास्ट लेक्चर्स में कि Euler's Column Theory हमारी हमेशा होती है, जो हमारी यूलर्स थ्योरी होती है वो हमारी लॉन्ग columns के लिए होती है, लॉन्ग columns के लिए होती है, लेकिन फेलियर ऑफ लॉन्ग columns के लिए होती है। लेकिन जो Rankine's Formula है ना वो हमारा लॉन्ग के लिए भी चल जाता है और हमारा शॉर्ट के लिए भी चल जाता है। तो मतलब कि ये एक तरह का दोनों चीजों के लिए चल जाता है, ठीक है। तो अगर आप यूलर्स थ्योरी कर रहे हैं तो अगर आपको कोई, वैसे मैं बता रहा हूँ कि अगर आपसे कोई पूछता है कि आप कौन सा फॉर्मूला यूज करो तो आप रैंकाइन भी बोल सकते हो। ये नहीं कि लॉन्ग columns के लिए सिर्फ आपका यूलर्स ही यूज होता है, तो आपका रैंकाइन भी यूज हो सकता है, क्योंकि ये लॉन्ग और शॉर्ट दोनों के लिए यूज होता है, ठीक है। तो देखो अब इसका सिंपल सा सीधा सीधा फॉर्मूला है, one by P is equal to one by P C plus one by P E, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला, इसकी कोई डेरिवेशन नहीं है, सिंपल ये सीधा फॉर्मूला है। तो देखो इसमें क्या है, इसमें सारा कुछ आया था। तो देखो one by P equal to one by P C plus one by P E, जहाँ पे पी के हमारे यहाँ पे crippling load by Rankine's formula, ये तो हमें निकालना ही है, तो हर एक क्वेश्चन में निकालना हमें। तो यही हमारा वन बाई पी जो हमारा, मतलब यहाँ पे पी जो है वो crippling load by Rankine's formula है। पीसी के अब देखो पीसी हमारे यहाँ पे क्रशिंग लोड, तो लोड क्रशिंग लोड का क्या हो गया, सिग्मा सी इंटू ए, ये स्ट्रेस हो गया इंटू एरिया, ठीक है। लोड की वैल्यू क्या होती है, स्ट्रेस इंटू एरिया। अब देखो यहाँ पे सिग्मा सी क्या होता है, देखो सिग्मा सी हमारा क्या है, अल्टीमेट क्रशिंग स्ट्रेस, तो ये स्ट्रेस आ गया, मैंने अभी आपको बताया, तो अल्टीमेट क्रशिंग स्ट्रेस। एरिया क्या आ गया, देखो ए से area, area of cross section, ठीक है। अब जो हमारा पी ई जो हमारा लास्ट रह गया वो क्या है, crippling load by Euler's formula, ठीक है। Euler's Formula जो हमने पढ़ा था, जो कि मैंने आपको कहा था ऑल्टरनेट मेथड, इफेक्टिव लेंथ वाला जो था ना, इक्विवेलेंट कॉलम वाला, वो वाला फॉर्मूला, तो pi square E I by L E का स्क्वायर, ठीक है। ये मैंने आपको करवाया हुआ हर लेक्चर में, देखो आप देख सकते हैं, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। देखो अब सीधा सा आगे शुरू करते हैं। देखो इस फॉर्मूले से आपको सीधा सीधा कोई वैल्यू नहीं डालेगा कि पीसी की दे देगा, पी की दे देगा और आप आंसर निकालो, इसको थोड़ा सा तोड़ना मरोड़ना पड़ेगा, तो वो भी देख लेते हैं कैसे होगा। तो देखो ये हमारा फॉर्मूला है, हमने क्या करा, इसका एलसीएम ले लिया, तो पीई इधर चला गया, पीसी इधर चला गया, तो PE plus PC by PC into PE, ठीक है। एलसीएम हमने लिया तो ये कुछ इस तरह आ गया, ठीक है। अब हमने इसको क्या करा, रेसिप्रोकल कर दिया। तो देखो रेसिप्रोकल टू बोथ साइड्स हमने करा, तो पीसी मतलब ऐसे रेसिप्रोकल हो गया, तो जो हमारा नीचे था वो ऊपर आ गया, तो PC into PE by PE plus PC. अब हमने कहा कि ये वाली जो साइड है ना, इसको दोनों साइड से हमने पीई से पीई से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर डिवाइड कर लो, एक ही बात है, तो डिवाइड बाय पीई पीई कर दिया, ठीक है। दोनों साइड हमने ऐसे कर दिया, तो क्या आएगा देखो यहाँ से अगर आपका पीई पीई कट जाएगा तो पीसी रह जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमारा ऐसे पीई पी दिया तो पीसी रह जाएगा, डिवाइडेड बाय यहाँ पे डिवाइड करोगे तो देखो वन रह जाएगा, तो वन प्लस यहाँ पे पीसी से ऐसे इसको डिवाइड करोगे तो पीसी बाय पीई रह जाएगा, कटेगा नहीं, पीसी बाय पीई रह जाएगा।
अब ये हो गया। अब आपको वैल्यूज पता है इनकी क्या क्या है, कि हमारी मैंने आपको बताया था कि पीसी हमारा क्या है सिग्मा सी इंटू ए, तो हमने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है, पीसी की जगह, तो यहाँ पे भी पीसी की जगह सिग्मा सी इंटू ए डाल दिया, ठीक है। इजी है ये फॉर्मूला, तो बहुत ही ईजी है डेरिवेशन सी। और पी हमें बताया था मैंने आपको pi square E I by L E square, ठीक है। इफेक्टिव लेंथ है यहाँ पे, ये याद रखना बस, इफेक्टिव लेंथ है अब, ठीक है। वो तो चल जाता था वहां पे, तो ऑल्टरनेट मेथड था, लेकिन यहाँ पे इफेक्टिव लेंथ ही और ये मेन है, ठीक है। इफेक्टिव लेंथ का आपने ये वाला मतलब ये पी का फॉर्मूला डाला यहाँ पे। बट अभी हमें पता, हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था क्रिपलिंग स्ट्रेस में कि जो हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो हमारा क्या होता है ए के स्क्वायर, जहाँ पे के हमारा क्या है लीस्ट रेडियस ऑफ गायरेशन, ठीक है, रेडियस ऑफ गायरेशन की वैल्यू हमारी के है, ठीक है। तो वो अब इसमें भी आ जाएगा, ठीक है। मैंने लास्ट लेक्चर में करा था, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। उसमें आएगा हेडिंग आई क्रिपलिंग स्ट्रेस। तो देखो is equal to क्या होगा sigma C into A one plus, अब सिग्मा सी इंटू ए तो ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे फेरबदल हो गया, देखो एल ई स्क्वायर तो ऊपर चला गया, तो यहाँ पे एल ई स्क्वायर आ गया, ठीक है। अब sigma square into E into, अब आई की जगह जो था वो ए के स्क्वायर डल जाएगा, तो ए के स्क्वायर, ठीक है। आई की जगह हमारा क्या डल गया ए के स्क्वायर, ठीक है। अब ये चीज डल गई, तो अब आगे देख लेते हैं क्या होता है इससे। तो देखो sigma C into A divided by one plus, अब देखो यहाँ पे इन्होंने क्या करा कि एल ई बाई के, ठीक है, जो हमारा एल ई बाई के है ना वो हम इसको नीचे ही ले आए, ठीक है। देखो इसको नीचे ले आए और होल स्क्वायर कर दिया। इसको अगर हम ऐसे नीचे लेके आएंगे तो ना एल ई बाई के का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज हम ऐसे नीचे ले आए, देखो वही हमारी चीज यहाँ पे हुई हुई है। देखो वन प्लस सिग्मा सी, तो ये तो हमारा यहाँ पे रहेगा ही, तो ये हमारा ये रहा सिग्मा सी, ठीक है। देखो सिग्मा सी और ये ए से ए ऐसे कट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तभी हमें ऐसे आए, हमारा ए से ये वाला कट जाएगा, ये ऊपर वाला ये तो ऐसी है, ये ऊपर वाला ये ऐसे, यहाँ से हमारा ए से ए कट जाएगा, और ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, ये वाला जो हमारा पोर्शन है वो इस तरह जाएगा sigma C by pi square E I, और ये वाला चीज हम नीचे ले आए, ठीक है। तो मतलब एल ई बाई के का होल स्क्वायर, तो वही सेम ही चीज है, नीचे भी क्यों लेके आए हैं, बस ये ऐसे हो गया यहाँ पे, ये चीज ये ऐसे हो गई, ठीक है। नीचे भी नहीं लेके आए, मेरी गलती होगी बोलने में, नीचे भी नहीं लेके आए, बस इसको साथ कर दिया, ठीक है, एल ई बाई के का होल स्क्वायर, ठीक है। कमेंट्स में मेरे ख्याल से आप लिख रहे होगे तो, लेकिन अगर आपने यहाँ तक देख लिया तो आप नहीं लिखोगे, तो एल ई बाई के का होल स्क्वायर ये आ गया, ठीक है। अब उसके बाद हमारा देखो यहाँ पे क्या आएगा, हम कहते हैं कि जो हमारी ये वाली चीज है ना, इसको हमने इक्वल टू ए कर दिया, ठीक है, where A equal to sigma C by pi square E, known as Rankine's constant, ठीक है। ये रैंकाइंस कांस्टेंट है और इसकी वैल्यू क्या आ गई पूरे की, मतलब ये रैंकाइन फॉर्मूले की वैल्यू क्या आ गई है, पूरा हमारा rankine formula है, तो ये हमारा rankine formula है, तो उसकी वैल्यू क्या आ गई sigma C into A divide by one plus A L E by K का होल स्क्वायर। अब देखो, अब ये तो आपको देखो सीटीएम हो गया कि ये तो आपको याद करना ही करना है, जैसे यूलर्स थ्योरी की आपने सारे करे थे, इसमें सिर्फ एक ही है और ये हर कहीं यूज होएगा, हर केस में हमारा आपका यूज होएगा, ठीक है। उसमें बस एल ई की वैल्यूज आपकी इधर उधर होती रहेंगी। तो देखो इसमें एक चीज और है कि ना ए की जो वैल्यू है ना, आप इसमें सीधा वैल्यू डाल के ये मतलब सिग्मा सी की पाई स्क्वायर ई की वैल्यू डाल के आप ए का नहीं निकाल सकते, क्योंकि रैंकाइंस कांस्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे एक पिक्चर आ जाएगी ऊपर, अभी आपके सामने एक पिक्चर दिख रही होगी, यहाँ पे एक थोड़े से लिखे हुए हैं चार पांच एग्जाम्पल के, आपको ए की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है, सिग्मा सी की भी दी हुई है, तो आपको थोड़ा ईजी रहेगा। अगर आपको ये चीजें आती है तो आपको याद करना ईजी रहेगा यहाँ से, नहीं तो आपको मोस्टली क्वेश्चन में गिवन होती होती है। लेकिन आप कभी भी ए की वैल्यू ऐसे नहीं निकाल सकते कि सिग्मा सी की वैल्यू डाल दी, पाई स्क्वायर की डाल दी, ई की डाल दी। तो ये हमेशा याद रखना, ये चीज आपको नहीं करनी है, ठीक है। ए की वैल्यू हमेशा गिवन होगी, अगर नहीं भी गिवन होगी तो चार पांच एग्जाम्पल की फोटोज आपके पास आ चुकी है ऊपर, आप उसको स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो या फिर कहीं लिख के रख सकते हो, उससे आपको आइडिया अच्छे से रहेगा कि अभी ए की वैल्यू क्या आनी चाहिए, ठीक है। अब हम इस पे एक क्वेश्चन करते हैं और आपको अच्छे समझ आएगा कि rankine formula होता क्या है। तो देखो ये आ गया हमारा क्वेश्चन, अब करते हैं। देखो the external internal diameter of hollow cast iron column are 5 centimetre four, 4 centimetre respectively. तो इसका एक्सटर्नल डायमीटर हमारा 5 सेंटीमीटर और इंटरनल डायमीटर हमारा 4 सेंटीमीटर है। If the length of the column is 3 metre and both of its ends are fixed, तो मैं सबसे पहले बस एक ही चीज अंडरलाइन करूंगा, both of its ends are fixed, क्योंकि इससे हमें सब कुछ समझ आएगा। Determine the crippling load using Rankine's formula. देखो यहाँ पे लिख दिया, अगर देखो यहाँ पे ना लिखा होता ना तो आप कुछ भी यूज कर सकते हो, रैंकाइन Euler's Formula भी यूज कर सकते थे जब हमारा both of its ends are fixed होता है, ठीक है। तो अगर आपको ये रैंकाइन नहीं लिखा हुआ तो आप Euler's Formula से भी कर सकते हैं अगर आपको वो याद है। वैसे मेरे ख्याल से तो रैंकाइन ज्यादा ईजी रहता है क्योंकि एक ही फॉर्मूला है। टेक सिग्मा सी जो हमारा क्रशिंग स्ट्रेस आया था देखो 550 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, और ए जो रैंकाइंस कांस्टेंट है, रैंकाइंस कांस्टेंट जो हमारा है अभी मैंने जो आपको कराया है, देखो इसमें दिया हुआ है क्वेश्चन में, अगर नहीं भी दिया होता तो आपको ऊपर फोटो में आपको आया था तो आप यहाँ से भी लिख सकते हो। तो A equal to one by sixteen hundred, ठीक है। आप देखो सबसे पहले आप गिवन लिखो क्वेश्चन में, सबसे पहले गिवन लिखना है, गिवन के भी ना कभी कभी ना कॉलेज में ना मार्क्स मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो गिवन सबसे पहले हमारा देखो क्या आएगा, एक्सटर्नल डाया, एक्सटर्नल डाया हमने डी ले लिया, एक्सटर्नल डाया हमारा डी हमारा कितना 5 सेंटीमीटर, इसको हम क्या करते हैं एम एम में, 50 एम एम में, क्योंकि 50 एम एम आ गया क्योंकि एम एम स्क्वायर है यहाँ पे, ठीक है। डी हमारा ऐसे आ गया। अब उसके बाद स्मॉल डी आ जाएगा, इंटरनल डाया क्या हमारा 4 सेंटीमीटर, तो ये क्या आ गया 40 एम एम, ठीक है, 40 एम एम हमारा ऐसे आ गया। हमें एक लेंथ दी हुई है तो लेंथ हमारी 3 एम मीटर है, तो इसको हमने क्या कर दिया 3000 एम एम कर दिया, ठीक है। अब ये चीज़ आ गई। और एक हमें सिग्मा सी 550 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर और ए हमें दिया हुआ वन बाई सिक्सटीन हंड्रेड, ठीक है। अब देखो अब इसके बाद सबसे पहले आपको क्या निकालना है, एरिया और मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो आप पूछोगे सर ये तो हमें कोई क्वेश्चन में है ही नहीं, जो सॉरी हमारा एक्सप्रेशन है पी इज इक्वल टू क्या है हमारा sigma C into A divided by one plus A L E square by K का होल स्क्वायर, ठीक है। अब आप पूछोगे सर इसमें तो ना एरिया ना मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो ये चीज क्यों निकालनी है हमें, तो क्यों निकालनी है अभी मैं आपको बता दूं। देखो अभी हमने ये वाला पढ़ा ना, तो इसमें आपको क्यों निकालनी है, क्योंकि जो हमारा के है रेडियस ऑफ गायरेशन, तो I equal to A K square है, ठीक है, ये हमारा ए के स्क्वायर है, तो यहाँ से के का, के की वैल्यू तो हमें यहाँ पे कहीं गिवन ही नहीं है ना, तो के की वैल्यू आपकी यहाँ से कहाँ से कैसे निकलेगी, आई बाय ए, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपॉन एरिया का अंडर रूट, ठीक है, होल अंडर रूट होएगा। तो अब आपको के की वैल्यू निकालने के लिए आई भी निकालना पड़ेगा, ए भी निकालना पड़ेगा, इसलिए मैंने आपको कहा है कि इसके बाद हम निकालेंगे एरिया और मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। अब आप ये कंफ्यूज तो नहीं होगे, तो आपको पता चल गया कि जब भी आपका रैंकाइन का आएगा, अगर आपको के की वैल्यू नहीं दी हुई, वैसे तो मोस्टली नहीं दी होती, तो आप सीधा यहाँ से ऐसे कर सकते हो, ठीक है ना। सबसे पहले आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना, फिर एरिया, या फिर पहले एरिया। देखो हम सबसे पहले निकालते हैं एरिया, तो एरिया हमारा ए इक्वल टू देखो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। अगर हम डायमीटर में करें तो पाई बाय फोर हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसका जो स्क्वायर है ये देखो फिफ्टी, क्योंकि हमें एक्सटर्नल इंटरनल दिया होता है, हमें माइनस करना है, ठीक है। होलो कास्ट आयरन है तो होलो है तो उसके बीच में जो अगर जैसे समझो अगर ये ऐसे होलो है तो हमारे एक्सटर्नल दिया हुआ है और इंटरनल दिया हुआ है, ठीक है। ये कुछ इस तरह दिखेगा ना आपको। तो देखो एक्सटर्नल और इंटरनल दिया होता है, हमें तो सिर्फ इस इसका निकालना है, ठीक है। तो आपका ये नेगेटिव होगा, ठीक है। फिफ्टी माइनस फिफ्टी का स्क्वायर, क्योंकि पाई आर स्क्वायर था, माइनस फोर्टी का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से अगर आप सॉल्व करो तो आपकी एरिया क्या आती है two twenty five pi M M का स्क्वायर, ठीक है। अब आपका आता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई आपका देखो यहाँ पे क्या आता है, आपको पता है क्या है हमारा होलो कास्ट आयरन, ठीक है। डायमीटर आ गया तो मतलब कि सर्कुलर है, तो इसका क्या आएगा pi D four by sixty four, ठीक है। वही सेम इसमें ऐसे हो जाएगा, देखो pi by sixty four, D four का मतलब कि फिफ्टी की पावर फोर माइनस फोर्टी की पावर फोर, ठीक है, इज इक्वल टू हमारा यहाँ पे वैल्यू थोड़ी सी बड़ी आ जाएगी, क्या आ जाएगी five seven six five six pi M M four, ठीक है। यूनिट्स हमेशा लिखना, यूनिट्स के मार्क्स कट जाते हैं, ठीक है। अब, अब देखो अब आपको रेडियस ऑफ गायरेशन निकालना, तो के इज इक्वल टू क्या आएगा हमारा under root I by A is equal to क्या आएगा, देखो आई हमारी यहाँ पे क्या है five seven six five six pi divided by two twenty five pi, ठीक है, अंडर रूट। ये आपको पता है कि कैलकुलेटर आपको दिया जाएगा वहाँ पे क्वेश्चन, मतलब सॉरी एग्जाम में आपके पास होता ही है। तो पाई से पाई कट गया, तो के इज इक्वल टू क्या है यहाँ पे क्या आता है आपकी वैल्यू twenty five point six two five M M, ठीक है। सिंपल एम एम में आएगा क्योंकि रेडियस ऑफ गायरेशन है तो सिंपल एक वैल्यू आती है आपकी twenty five point six point twenty five point six two five, ठीक है। अब आपकी एम एम ये आ गई। अब आपको सब कुछ गिवन है, ठीक है। आप फॉर्मूला देखो, सिग्मा सी भी आपके पास है, एरिया भी आपके पास है। एरिया तो वैसे निकालना ही था, अच्छा हाँ एरिया तो इसमें निकालना ही था, सिर्फ मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक नई चीज है, ठीक है। ए भी आपको दिया हुआ है यहाँ पे स्मॉल ए, ठीक है, रैंकाइन्स कांस्टेंट, एल ई भी, ठीक है। अब एल ई का भी फॉर्मूला आपको मैं यहाँ पे समझाता हूँ, एल ई का यहाँ पे क्या चीज आएगी। तो बोथ एंड्स हमारे यहाँ पे क्या है, both of its ends are fixed है, ठीक है ना, both of its ends are fixed. तो क्या आएगा देखो, as both ends are fixed As both ends are fix, तो क्या आएगा हमारा एल ई जो हमारा क्या होता है वो क्या होता है एल बाई टू होता है। ठीक है, आपने पढ़ा होगा, अगर आपको नहीं पता तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उसमें हमने चार केसेस करे हैं। एक केस में आपको होगा बोथ एंड्स आर फिक्स्ड, तो L is equal to L by two Euler's formula में L is equal to L by two, तो एल हमारी क्या थ्री थाउजेंड बाई टू, तो यहाँ पे हमारी क्या आएगी पंद्रह सौ एम एम। सिंपल, अब आपको कुछ नहीं करना, सिंपल आपको यहाँ पे वैल्यूज भरनी है। क्या सिग्मा सी की आप वैल्यू यहाँ पे क्या भरोगे तो फाइव फिफ्टी, एरिया की वैल्यू आप क्या भरोगे टू ट्वेंटी फाइव पाई, ठीक है, वन प्लस एरिया की ए स्मॉल ए की रैंकाइन कांस्टेंट की वैल्यू आप क्या पुट करोगे वन बाई सिक्सटीन हंड्रेड, ठीक है। एल ई की वैल्यू आप क्या पुट करोगे फिफ्टीन हंड्रेड जो अभी हमने निकाली, के की वैल्यू अभी आपने यहाँ पे निकाली थी twenty five point six two five, ठीक है। ये सारी चीज़ें अगर आप निकालोगे तो यहाँ पे आपका रैंकाइन फॉर्मूले का मतलब कि रैंकाइन फॉर्मूले से हमारा जो क्रिपलिंग लोड है वो क्या आता है हमारे यहाँ पे one two three seven five zero newton, ठीक है, ये आपका आ गया। इससे आपका rankine formula आपका पूरा अच्छे से कंप्लीट हो गया। अब इस पे ज्यादा से ज्यादा कोई मुश्किल क्वेश्चन आ जाएगा वो मैं अब इसके बाद करवाऊंगा एक दो लेक्चर्स में ना, थोड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मोस्टली रिपीट होते हैं हर कहीं कॉलेज में, ठीक है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं वो भी मैं आपको इसमें करवाऊंगा। तो ये था आपका आज का पूरा लेक्चर Rankine's Formula. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।